हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे 8 जून से 14 जून 2021 तक हरियाणा की वीकली करंट अफेयर। दोस्तों सभी करंट अफेयर इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड ली गई है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का दूसरा ऑक्सीवन बनाया जाएगा? तो किस जिले में बनाया जाएगा राज्य का दूसरा ऑक्सीजन या ऑक्सीजन पार्क? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो पंचकुला जिले में राज्य का दूसरा ऑक्सीजन वन बनाया जाएगा। अब दोस्तों जान लेते इसके बारे में। हरियाणा के पंचकुला जिले में राज्य का दूसरा ऑक्सीजन बनाया जाएगा, जिसे हम ऑक्सीजन पार्क भी कह सकते हैं। ये घग्गर नदी के किनारे पर बनाया जाएगा, सौ एकड़ भूमि पर, और लगभग एक करोड़ रुपए की लागत से इसे बनाया जाएगा। और हरियाणा राज्य का पहला ऑक्सीवन करनाल जिले में बनाया जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा के किस जिले का पुलिस स्टेशन राज्य का ऐसा पहला पुलिस स्टेशन बना है जिसके अंदर म्यूजिक इंस्ट्रूमेंटल स्पीकर लगाए गए हैं, यानी कि उसके अंदर स्पीकर लगाए गए हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो झज्जर जिले का ऐसा पुलिस स्टेशन हरियाणा का राज्य का पहला पुलिस स्टेशन बना है। अब दोस्तों पढ़ लेते इसमें है क्या, झज्जर के पुलिस अधीक्षक राजेश दुग्गल की पहल पर पुलिस कार्यालय की सभी शाखाओं को जोड़ने वाले कॉरिडोर में स्पीकर लगवाए गए हैं। पूरा दिन धीमी धीमी आवाज़ में इसमें स्पीकर यानी कि म्यूजिक बजता रहता है। उनका मानना है कि ऐसे स्पीकर या गाने लगाने से तनाव भी दूर रहता है और सेहत या शरीर पर सकारात्मक ऊर्जा प्रभावित रहती है, इनकी ऊर्जा बनी रहती है, नेगेटिव सोच दूर रहती है, इसलिए यह म्यूजिक बजता रहता है। दोस्तों हरियाणा पुलिस की स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। मोटो सेवा सुरक्षा सहयोग, मुख्यालय पंचकूला में, पुरुष पुलिस स्टेशन दो सौ नवासी, महिला पुलिस थाने है चौंतीस और महिला पुलिस थानों की स्थापना हुई थी उनतीस अगस्त दो हज़ार पंद्रह को पंचकूला में रक्षाबंधन के दिन। पिंक महिला पुलिस थानों की स्थापना हुई थी अठारह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को पंचकूला में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा राज्य को परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स में कौन सा ग्रेड मिला है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो हरियाणा को ए प्लस ग्रेड मिला है। दोस्तों सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड लिए गए हैं, आप कमेंट जरूर करना आपका कितने क्वेश्चन ठीक पाए, क्योंकि आपका एक रिवीजन टाइप है, तो प्लीज कमेंट जरूर करना आपके कितने क्वेश्चन ठीक थे। पढ़ लेते इसके बारे में। हरियाणा को परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स में ए प्लस ग्रेड मिली है। दोस्तों ये केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की ओर से परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स दो हज़ार बीस उन्नीस बीस का तीसरा संस्करण जारी किया गया है। इसके तहत ये ग्रेड दी जाती है। इसमें फर्स्ट किसने पाया है? तो पंजाब, चंडीगढ़, तमिलनाडु, अंडमान निकोबार और द्वीप समूह केरल ने ए प्लस प्लस ग्रेड मिली है, जबकि हरियाणा को ए प्लस मिली है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हरियाणा राज्य को केंद्र द्वारा जारी एस डी जी इंडेक्स दो हज़ार बीस इक्कीस की रिपोर्ट में सौ में से सड़सठ अंक प्राप्त करके चौदहवां स्थान मिला। दोस्तों ये बात आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य में किस योजना के तहत अंतर्जातीय विवाह करने पर ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं? तो किस योजना के तहत दिए जाते हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो मुख्यमंत्री सामाजिक समरसता अंतर्जातीय विवाह शगुन योजना के तहत दिए जाते हैं। और दोस्तों ये कितने दिए जाते हैं? दो ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं और ये एफडी के रूप में दिए जाते हैं। इनके तीन साल बाद हम इन्हें निकाल सकते हैं। और सूचना यह योजना किसके द्वारा चलाई जाती है? तो अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा यह योजना चलाई जाती है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा सरकार ने किस जिले में सबसे ज़्यादा धान की जगह अन्य फसल उगाने का लक्ष्य रखा है? तो किस जिले में सबसे ज़्यादा लक्ष्य रखा गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो सिरसा जिले में। दोस्तों जान लेते हैं क्या हरियाणा सरकार ने गिरते भूजल स्तर को बचाने के लिए कृषि विभाग की ओर से हरियाणा के सभी 22 जिलों में धान की बजाय अन्य फसल उगाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। इसमें सिरसा में सबसे ज़्यादा यानी कि उनतीस हज़ार एकड़ भूमि पर धान की जगह और कोई फसल उगाई जाएगी और सबसे कम हरियाणा में एक हज़ार महेंद्रगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः है दोस्तों, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं आपको बता देता हूँ। हरियाणा राज्य में किस गांव को बेस्ट विलेज अवार्ड 2020 दिया गया है? तो किस गांव को दिया गया हरियाणा के? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो बूढ़श्याम गांव को दिया गया है। पढ़ लेते दोस्तों, पानीपत जिले के बूढ़श्याम गांव को बेस्ट विलेज अवार्ड 2020 दिया गया है। इस गांव का लिंगानुपात बारह सौ इक्यासी था। और दोस्तों हरियाणा राज्य के अन्य गांवों को भी मिल चुका है, तो सिरसा के फग्गू गांव को मिल चुका है अभी इसके लिए, करनाल के बाहरी गांव को मिल चुका है, फतेहाबाद के डिंगसरा गांव को मिल चुका है और हिसार के कापड़ो गांव को भी बेस्ट विलेज अवार्ड मिल चुका है। दोस्तों इनका भी नाम आप याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा राज्य के कितने जिलों में पहली अर्बन कृषि शुरू की जाएगी? तो कितने जिलों में शुरू किया जाएगा इसे? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो चार जिलों में। दोस्तों होती क्या है देख लेते हैं। सीएम ने खट्टर ने कहा कि किसानों की आय को दुगना बढ़ाने के लिए केवल कृषि से काम नहीं चलेगा, बल्कि उन्हें कृषि के साथ बागवानी, फ्लोरिकल्चर, पशुपालन आदि का भी काम करना होगा। और इस शुरुआत में चार जिलों में सोनीपत, झज्जर, गुरुग्राम और फरीदाबाद में से शुरू किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा के किस जिले में पंडित दीनदयाल उपाध्याय आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है? तो ये किस जिले में बनाया जा रहा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो करनाल जिले के कुटेल गांव में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा सरकार सरस्वती नदी पर कितने करोड़ रुपए की लागत से डैम बनाएगी? तो कितने करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो तीन सौ अठासी करोड़ रुपए की लागत से डैम बनाया जाएगा। और दोस्तों सरस्वती नदी के नाम पर ही अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव मनाया जाता है, जो अब की बार 2021 में 14 से 16 फरवरी 2021 को मनाया गया था और ये चौथा था, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दस है, एस डी जी इंडेक्स दो हज़ार बीस इक्कीस की रैंकिंग में चंडीगढ़ ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो चंडीगढ़ ने इसमें पहला स्थान प्राप्त किया, जबकि हरियाणा ने इसमें चौदहवां स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हरियाणा के कितने जिलों में माइक्रो इरिगेशन योजना शुरू की जाएगी? तो हरियाणा के कितने जिलों में सूक्ष्म सिंचाई योजना शुरू की जाएगी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो चार जिलों में शुरू किया जाएगा इसे।
चार जिले कौन कौन से हैं? भिवानी, दादरी, महेंद्रगढ़ और फतेहाबाद। क्वेश्चन नंबर बारह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में Khelo India state level centre of excellence स्थापित किया जाएगा? तो इसे किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो इसे पंचकुला जिले में स्थापित किया जाएगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। तो पंचकुला जिले में मनाया जाएगा ताकि खेलों को ज़्यादा बढ़ावा मिल सके। इसमें बॉक्सिंग, बैडमिंटन, एथलेटिक खिलाड़ियों या खेलों को बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह है, हरियाणा विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने किस विधायक को विशेष आमंत्रित सदस्य मनोनीत किया है? तो किसे किया है विदेश यानी कि विशेष रूप से? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो नीरज शर्मा को, और ये फरीदाबाद से विधायक है। किसे किस लिए नामित किया है? तो ज्ञानचंद गुप्ता ने स्थानीय निकाय एवं पंचायती राज संस्थाओं की कमेटी में विशेष आमंत्रित सदस्य मनोनीत किया है। इनकी नियुक्ति सात जून 2021 से वर्ष 2021-22 तक रहेगी और ये फरीदाबाद के एनआईटी विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस के विधायक हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, हरियाणा सरकार ने किस जिले को महानगर बनाने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो पंचकूला को महानगर बनाने की घोषणा की है। और इससे पहले हरियाणा में दो महानगर है, पहला बना था गुरुग्राम, दूसरा बना था फरीदाबाद, अब तीसरा बनेगा कौन सा? तो पंचकूला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हाल ही में बंदा सिंह बहादुर की कौन सी पुण्यतिथि बनाई गई है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो इनकी तीन सौ पाँचवीं पुण्यतिथि बनाई गई है हाल ही में। और दोस्तों ये आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है, इनके बारे में जान लेते हैं शुरुआत में एक बार। इनका जन्म होता सत्ताईस अक्टूबर सोलह सौ सत्तर को राजौरी जम्मू कश्मीर में। मृत्यु हुई थी नौ जून सत्रह सौ सोलह को, नौ जून उनको इनकी तीन सौ पाँचवीं पुण्यतिथि मनाई गई है। और दोस्तों हरियाणा सरकार ने इन्हीं के नाम पर बंदा बहादुर ट्रस्ट लोहागढ़ फाउंडेशन स्थापित किया गया है, जिसका चेयरमैन होता है सीएम। और ये यमुनानगर के लोहागढ़ में इनकी राजधानी थी, इनकी जो भी इनकी रियासत या इनकी जो बनाई थी इसने यमुनानगर के लोहागढ़ को अपनी राजधानी बनाया था इसने, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह है, हाल ही में डॉक्टर कमला वर्मा का निधन हो गया है, वे हरियाणा में कितनी बार कैबिनेट मंत्री रह चुकी हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो वे तीन बार कैबिनेट मंत्री रह चुकी है। अब जान लेते इसके बारे में। हरियाणा भाजपा की पहली अध्यक्ष भी थी वह और तीन बार हरियाणा में कैबिनेट मंत्री रह चुकी है और यमुनानगर से बिलोंग करती थी। पहली बार उन्नीस सौ सतहत्तर, दूसरी बार उन्नीस सौ सतासी, तीसरी बार उन्नीस सौ पचानवे में कैबिनेट मंत्री बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह है, हरियाणा के किस जिले में आधुनिक समेकित ठोस कचरा प्रबंधन संयंत्र स्थापित किया जाएगा? तो इसे किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो इसे पंचकूला जिले में स्थापित किया जाएगा। पंचकूला जिले में से स्थापित किया जाएगा और पंचकूला के जूरीवाला गांव में से स्थापित किया जाएगा, ये भी आप याद रख सकते हैं। और सोनीपत जिले में प्रदेश का पहला आधुनिक कचरा निस्तारण केंद्र भी स्थापित किया जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह है, हरियाणा के सेल्फी विद डॉटर अभियान के तहत इस साल कितनी सेल्फी को बेस्ट सेल्फी के रूप में चुना है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो तीन सेल्फी को बेस्ट सेल्फी के रूप में चुना गया है। राव इंद्रजीत ने इन्हें बेस्ट सेल्फी के रूप में तीन सेल्फी को चुना गया है और इस अभियान की शुरुआत हुई थी 9 जून 2015 को हरियाणा के जींद जिले से। उसके ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया जींद जिले के बेबी बेबीपुर गांव के सुनील जागलान को। और 9 जून को ही सेल्फी विद डॉटर डे राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हरियाणा सरकार पंचकूला के बाद अब कितने और जिलों को महानगर बनाएगी? तो कितने और जिलों को महानगर बनाने की सोच रही है घोषणा करने वाली हरियाणा सरकार? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन दो और अन्य जिलों को महानगर बनाने की सोच रही है। तो कौन कौन से है? एक तो हिसार हो गया, ठीक, और दूसरा करनाल, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस है, हरियाणा सरकार हर खेत स्वस्थ खेत योजना के तहत एक साल में कितने लाख एकड़ भूमि को मृदा की जांच करवाएगी? तो एक साल में पच्चीस लाख मृदा इनकी एक खेत इनकी इतने एकड़ की जांच करवाई जाएगी, जबकि तीन साल में पचहत्तर लाख एकड़ भूमि की जांच करवाई जाएगी, ताकि देखा जा सके किस मृदा में किसकी कमी है, ताकि उसकी उर्वरता शक्ति बढ़ाया जा सके खाद का प्रयोग करके। और दोस्तों एक बता देता हूँ आपको, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत उन्नीस फरवरी 2015 को सूरतगढ़ राजस्थान से शुरू की गई थी ये योजना। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हरियाणा इतिहास एवं संस्कृत अकादमी राज्य के कितने गांव के इतिहास का अध्ययन करेगी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो पच्चीस गांव का अध्ययन किया जाएगा इसके द्वारा। और दोस्तों एक इम्पोर्टेंट पॉइंट आप नोट कर सकते हैं, कैथल जिले का आहू गांव राज्य का सब पहला गांव बना है जिसके पास अपना व्यवस्थित, प्रमाणित और लिखित इतिहास है। और दोस्तों हरियाणा इतिहास एवं संस्कृत अकादमी की स्थापना हुई थी जुलाई 2006 में, सत्ताईस जुलाई 2010 को उसका पुनर्गठन किया गया। इसका मुख्यालय गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय कुरुक्षेत्र, निदेशक है प्रोफेसर रघुवेंद्र तंवर, अध्यक्ष होता है इसका सीएम। क्वेश्चन नंबर बाईस है, हरियाणा के किस जिले के सुधीर ने देश का पहला एन नाइन्टी नाइन मास्क बनाया है? तो किस जिले से बिलोंग करते हैं सुधीर? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो रेवाड़ी जिले से बिलोंग करते हैं। तो आईआईटी रुड़की में पढ़ने वाले रेवाड़ी जिले के गांव लिसान के सुधीर ने अपने साथियों के साथ मिलकर पहला एन नाइन्टी नाइन मास्क बनाया है और रक्षा अनुसंधान विकास संगठन ग्वालियर की लैब में इसका टेस्ट भी हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला तैंतीस केवी का जी I S staff sub station या पावर स्टेशन स्थापित किया जाएगा? तो करनाल जिले में स्थापित किया जाएगा, यानी कि जी I S ये पहला सब स्टेशन होगा करनाल जिले में हरियाणा का। और दोस्तों इसे होता क्या है कि इस स्टेशन के स्थापित करने के बाद जो भी शहर या उपभोक्ता होते हैं उन्हें उच्च वोल्टेज और बिना रुकावट के फुल बिजली मिल सकती है। और इसकी लागत होगी ग्यारह पॉइंट छः जीरो करोड़ रुपए की लागत है। और इस सब स्टेशन को चलाने के लिए एक हेक्सा क्लोराइड गैस का उपयोग किया जाता है जिसे एस एफ सिक्स कहते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस है, हरियाणा राज्य में चित्रकला की तिरपन साल पुरानी किताब का नाम बदलकर नया क्या रखा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तो कला सेतु। दोस्तों आपको भी पता होगा, हम जब भी छठी से आठवीं तक पढ़ते तो हमारी एक चित्रकला की किताब लगती थी, तो अब उस किताब का नाम बदलकर कला सेतु रख दिया गया है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, हरियाणा सरकार ने आंतरिक शिकायत समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो सुमिता शर्मा को। ये है क्या दोस्तों? हरियाणा सरकार ने हरियाणा सिविल सचिवालय चंडीगढ़ में कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की शिकायतों की सुनवाई के लिए तथा महिलाओं को यौन उत्पीड़न के खिलाफ संरक्षण प्रदान करने के लिए एक आंतरिक शिकायत समिति का गठन किया गया है। इस समिति का अध्यक्ष आईएएस डॉक्टर सुमिता मिश्रा को इसका अध्यक्ष बनाया गया है। दोस्तों आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही कमेंट जरूर करना आपको कितने क्वेश्चनों का आंसर पता था, ताकि मुझे भी पता चल सके आपकी तैयारी कैसी है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, हरियाणा के किस जिले के संजीव ने कुश्ती पर देश का पहला ऐप बनाया है? तो किस जिले से बिलोंग करते हैं संजीव? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी तो झज्जर जिले से बिलोंग करते हैं संजीव। ये झज्जर जिले के नूना माजरा गांव से बिलोंग करते हैं और इन्होंने कुश्ती पर पहला ऐप बनाया है ताकि उस ऐप की सहायता से जो भी कुश्ती की तैयारी कर सकता है वह पहलवान की डाइट वर्कआउट संबंधी जानकारी ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सताईस है, हरियाणा के किस जिले में राज्य की पहली एटीएम मोबाइल वैन सेवा शुरू की गई है? तो किस जिले में शुरू की गई है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तो भिवानी जिले में शुरू किया गया है। केंद्रीय सहकारी बैंक द्वारा इसे शुरू किया गया है। नाबार्ड की सहायता से इसे शुरू किया गया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, हरियाणा के किस जिले की अरुणा तंवर पैरालंपिक के ताइक्वांडो खेल में भाग लेने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो किस जिले से बिलोंग करती है अरुणा तंवर? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तो भिवानी जिले से बिलोंग करती है। भिवानी जिले के दिनौद गांव से बिलोंग करती है, ये भी आपको याद रखना है। और ये पहली ताइक्वांडो में भाग लेने वाली पैरालंपिक खिलाड़ी बनी है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, हरियाणा की पहलवान विनेश फोगाट ने पोलैंड ओपन कुश्ती प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता हाल ही में? तो उन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, हरियाणा सरकार ने हरियाणा भूमि सुधार और विकास निगम का नया निदेशक किसे बनाया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तो राजीव रतन को। और इस भूमि सुधार या विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस है, हरियाणा के किस जिले में national institute of fashion technology संस्थान बनाया जा रहा है? तो किस जिले में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी फैशन संस्थान बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है ऑप्शन बी पंचकुला जिले में। इसे हम निफ्ट भी कह सकते हैं, आपको ये भी याद रखना, इसे हम निफ्ट भी कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, हरियाणा के एथलीट खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने city of Lisbon athletics meet में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने हाल में स्वर्ण पदक जीता है इस एथलेटिक मीट में और ये पुर्तगाल में हुई थी। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हरियाणा में कुपोषित बच्चों को चिन्हित करके उन्हें पोषित करने के लिए कौन कौन सी योजना शुरू की गई है? तो पोषण हरियाणा योजना।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, हरियाणा राज्य में नई शिक्षा नीति के पाठ्यक्रम का ढांचा तैयार करने के लिए किसे जिम्मेवारी सौंपी गई है? तो हरियाणा में तो इसे सौंपा गया एस सी आर टी गुरुग्राम को, क्योंकि गुरुग्राम में ही हरियाणा एस ई आर टी का मुख्यालय स्थापित है। दोस्तों आपको भी पता होगा राष्ट्रीय नीति 2020 लागू की गई है, जिसे 2030 तक सभी राज्यों में लागू करने के लिए कहा गया है केंद्र सरकार ने। लेकिन हरियाणा सरकार ने कहा कि हम इसे 2020 तक 2025 तक लागू कर देंगे, आपको ये भी याद रखना है। और ये जो हरियाणा का केंद्रीय विश्वविद्यालय जंतपाली में हर ये भारत का ऐसा पहला विश्वविद्यालय बनेगा जिसने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को सबसे पहले लागू किया है। और दोस्तों N C T R T की बात करते हैं तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। अध्यक्ष इसका वर्तमान में रमेश पोखरियाल, जो शिक्षा मंत्री होता है केंद्रीय, वही इसका अध्यक्ष होता है। निदेशक इसका डॉक्टर हरिकेश सेनापति। और ये जो एस ई आर टी है इसका स्थापना हुई थी अप्रैल उन्नीस सौ उनासी में और गुरुग्राम में स्थित है। ये हरियाणा की एस ई आर टी है, हर राज्य की अलग से होती है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, हरियाणा की कौन सी यूनिवर्सिटी कलाकारों को ग्रेडिंग सिस्टम देने वाली देश की पहली यूनिवर्सिटी बन गई है? तो यह पहली यूनिवर्सिटी का नाम है P L C S U P V A. शायद आपको पहले नहीं सुना होगा, लेकिन मैं आपको फुल फॉर्म बता देता हूँ, फिर आपको याद आ जाएगा। तो कला संरक्षण के बचाव और प्रसार प्रसार के लिए Pandit Lakhmichand state university of performing and visual art है, ये इसने पहले शुरू की है। ये कलाकारों को सर्टिफिकेट देगी ताकि उन्हें अच्छा मौका मिल सके मंच पर गाने के लिए। और दोस्तों ये कहाँ पर स्थापित है यूनिवर्सिटी? तो यूनिवर्सिटी दोस्तों रोहतक में स्थापित है, रोहतक में स्थापना हुई थी इसकी 2014 में। और उसका वर्तमान में कुलपति कौन है? तो राजवीर सिंह। दोस्तों कमेंट जरूर करना और वीडियो को लाइक जरूर करना और शेयर जरूर करना। थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।